हाय गाइस, मैं हूं अजय कंबोज और अब हम अपने सेल्स प्रोसेस पे आ गए हैं। Pharma Franchise के पार्ट टू में सेल्स प्रोसेस पे आ गए हैं और सबसे पहले जो हमारा यहाँ पे चैप्टर है वो रहेगा आइडेंटिफाई वुड बी Customer. जो आपका prospect होगा या जो हमारा फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूटर बन सकता है उसको कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, उसी के बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। सेल्स का पहला नियम होता है आइडेंटिफाई prospect. एक prospect वो इंडिविजुअल होता है या वो बिजनेस होता है, अगर आप बी टू बी में हो तो, जो हमारा फ्यूचर में Customer बन सकता है या जिसको हम मार्केटिंग कर सकते हैं, जिसको अप्रोच कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट की सेलिंग के लिए या अपना बनने के लिए। आप pharmaceutical sector से जुड़े हुए हर बंदे को, को हर बिजनेस को अप्रोच नहीं कर सकते कि वो आपका फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूटर बन जाए। ये बड़ा ही ये बड़ा ही फ्रस्ट्रेटिंग स्टेप है और यूजलेस वे है स्पैमिंग का। आप दिन में सौ परसेंट को, पचास परसेंट को कॉल कर रहे हो, उनको ईमेल कर रहे हो, लेकिन कोई भी वापस नहीं आ रहा, कोई भी आपकी फ्रेंचाइजी बनने के लिए तैयार नहीं है। प्रॉब्लम ये नहीं है कि आप एफर्ट नहीं कर रहे हैं, प्रॉब्लम ये है कि आप गलत पर्सन कर रहे हैं। दूसरे बिजनेसेस के तरह Pharma Franchise Marketing में भी आपको ये समझना ज़रूरी है कि कौन आपका फ्यूचर में Customer हो सकता है और किसके पास आपको पहुंचने की ज़रूरत है, किससे आपको कांटेक्ट करने की ज़रूरत है कि वो आपका फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूशन ले। इस चैप्टर में हम यही आइडेंटिफाई करने की कोशिश करेंगे कि आपका फ्यूचर में prospect कौन हो सकता है, कौन आपका फ्यूचर Customer हो सकता है, कौन आपकी फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूटर बन सकता है या नहीं बन सकता है। एक सेल को कंप्लीट करने के लिए आपके पास एक प्रोडक्ट होना चाहिए, एक सेल्स पर्सन होना चाहिए और एक Customer होना चाहिए। यहाँ पे एक pharmaceutical company है जो बिजनेस है जिसके पास pharmaceutical प्रोडक्ट है। जो फार्मास्यूटिकल जो रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर्स होते हैं, डॉक्टर्स होते हैं, वो pharmaceutical company के लिए की Customer होते हैं, क्योंकि वो जो प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स होती है वो उनकी प्रिस्क्रिप्शन के बिना नहीं बिक सकती। इसके अलावा जो कुछ ओटीसी ड्रग्स होती है जिनका फ्रैक्शन बहुत कम है मार्केट में, वो बिना प्रिस्क्रिप्शन के बिक सकती है आरएमपी के, तो वहाँ पे केमिस्ट और फार्मेसिस्ट भी की Customer का रोल प्ले करती है। अब हमारे पास एक प्रोडक्ट आ जाता है, pharmaceutical एक Customer आ जाता है जो डॉक्टर भी हो सकता है, फार्मेसिस्ट भी हो सकते हैं, जो हमारा टारगेटेड ऑडियंस साइज है। आप सेल्स पर्सन की बात करते हैं। Pharmaceutical sector में medical representative bottom line sales professionals होता है, या sales manager, regional sales manager, zonal sales manager, general sales manager, एक पूरी सेल्स टीम होती है। एक मेडिसिन उसकी सेल्स टीम द्वारा डॉक्टर्स को प्रमोट की जाती है। डॉक्टर प्रिस्क्राइब करता है अपने पेशेंट को, पेशेंट परचेज करता है। फार्मेसी जो pharmaceutical रिटेलर्स होते हैं जैसे केमिस्ट होते हैं, मेडिकल स्टोर या फार्मेसीज वगैरह। जो pharmaceutical रिटेलर्स होता है वो मेडिसिन को परचेज करता है pharmaceutical डिस्ट्रीब्यूटर से। इस तरह pharmaceutical डिस्ट्रीब्यूशन चैनल वर्क करता है। जो pharmaceutical डिस्ट्रीब्यूशन चैनल को डिस्कस करने का हमारा यही पर्पज है, जो आपको ये आइडेंटिफाई करने में मदद करेगा कौन सा हमारा टारगेटेड पर्सन हो सकता है एज ए prospect. अब थोड़ा सा डिस्ट्रीब्यूशन चैनल के जितने लिंक्स हैं उनको डिस्कस कर लेते हैं। डॉक्टर एक प्राइम Customer होता है pharmaceutical company के लिए। एक डॉक्टर या हॉस्पिटल के पास कम या ज़्यादा पेशेंट हो सकते हैं।
तो डॉक्टर्स एक अच्छा prospect हो सकता है Pharma Franchise Marketing में, लेकिन प्रॉब्लम डॉक्टर ये होती है कि वो दोनों चीज़ें एक साथ हैंडल नहीं कर सकता, प्रैक्टिस भी और मार्केटिंग भी। लेकिन फिर भी कुछ डॉक्टर्स या कुछ हॉस्पिटल्स का टाई अप होता है pharmaceutical कंपनीज के साथ, वो डायरेक्टली मेडिसिन को परचेज करते हैं मोनोपोली राइट्स पे, ताकि बाहर उनकी सिटी में या उनके आसपास के एरिया में दूसरी जगह वो मेडिसिन ना मिले। कुछ फार्मास्यूटिकल रिटेलर्स होते हैं जिनके अच्छे रिलेशनशिप्स होते हैं डॉक्टर्स के साथ या जो ऑथोराइज्ड पर्सन है हॉस्पिटल के साथ, तो वो एक अच्छा सेल जनरेट कर सकते हैं pharmaceutical कंपनीज के लिए। तो कुछ फार्मास्यूटिकल रिटेलर्स जिनका अच्छा होल्ड है हॉस्पिटल्स में या डॉक्टर्स पे, वो भी एक अच्छे Pharma Franchise डिस्ट्रीब्यूटर का एक मेन prospect हो सकता है। जितने भी फार्मेसी इंडेक्स होते हैं, डिस्ट्रीब्यूटर होते हैं, स्टॉकिस्ट होते हैं, उनका भी एक अच्छा प्रोफेशनल नेटवर्क्स होता है मार्केट में, डॉक्टर्स के साथ अच्छे रिलेशनशिप होते हैं, हॉस्पिटल्स के साथ, रिटेलर्स के साथ, तो वो भी अच्छी तरह Pharma Franchise Marketing को और सेलिंग को हैंडल कर सकता है, वो भी एक अच्छा prospect हो सकता है। जितने भी हमने अभी तक prospects की पॉसिबिलिटी के बारे में डिस्कस किया है, उनकी कुछ लिमिटेशंस होती है ग्रो करने के लिए। डॉक्टर्स की अपनी लिमिटेशंस है, रिटेलर की अपनी है, डिस्ट्रीब्यूटर की अपनी है, वो अपनी प्रैक्टिस तक, हॉस्पिटल तक या अपने नेटवर्क तक ही लिमिटेड होती है। Pharma Franchise डिस्ट्रीब्यूशन में अनलिमिटेड पॉसिबिलिटी है, कैपेबिलिटी है सेल जनरेट करने की, और वो एक अच्छा Pharma Franchise डिस्ट्रीब्यूटर हो सकता है। वो है सेल्स टीम का कोई भी पर्सन, चाहे आप मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव से लेके जो आप जनरल सेल्स मैनेजर या उससे अपर या किसी भी तरह का जो सेल्स प्रोफेशनल्स है फार्मास्यूटिकल मार्केटिंग में, वो एक बहुत ही अच्छा Pharma Franchise डिस्ट्रीब्यूटर हो सकता है। फार्मास्यूटिकल सेल्स प्रोफेशनल्स के हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स के साथ अच्छे रिलेशनशिप तो होते ही है, उसके अलावा उनको मेडिसिन को सेल करने में और प्रमोट करने का काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस होता है, और उनको ये भी पता होता है कि किसी नए ब्रांड को, नए प्रोडक्ट को या नई मार्केट में कैसे किया। Prospect को डिसाइड करने के लिए हमें किन चीज़ों को कंसिडर करना ज़रूरी है, उनके बारे में हम डिस्कस करते हैं। एक ब्रॉड टर्म ऑडियंस की बात की है, अगर हम मान लेते हैं कि हमने सभी डॉक्टर्स की बात की, डिस्ट्रीब्यूटर्स की बात की, रिटेलर्स की बात की, सेल्स प्रोफेशनल्स की बात करी है, कि वो बहुत बड़ी ब्रॉड टर्म्स होती है हो गई है यहाँ पे, क्योंकि सभी डॉक्टर्स फ्रेंचाइजी बिजनेस में इन्वॉल्व नहीं होते, सभी रिटेलर्स या डिस्ट्रीब्यूटर्स आपके क्लाइंट नहीं बन सकते, वो इंटरेस्टेड नहीं होते, सभी सेल्स प्रोफेशनल अपना बिजनेस शुरू नहीं करना चाहते, कुछ का इंटरेस्ट होता है, कुछ का नहीं होता है, तो ये बहुत लार्ज नंबर में हो जाता है, ये एक बहुत बड़ा और ब्रॉड टर्म्स की बात हो जाती है जो आपके बिजनेस में इंटरेस्टेड नहीं हो सकती, जो आपका prospect हो सकता है या नहीं हो सकता, ये सब आपके prospects नहीं हो सकते। इस बहुत ब्रॉड ऑडियंस में से आपको अपनी ऑडियंस जो आपका prospect है उसको रीडिफाइन करना है, रिफाइन करना है। अब हम जान चुके हैं कि हमारा टारगेट प्रपोज्ड prospect कौन सा है, हमारा जो prospect होगा वो डॉक्टर्स भी हो सकता है, डिस्ट्रीब्यूटर्स भी हो सकता है, रिटेलर भी हो सकता है, सेल्स प्रोफेशनल्स भी हो सकता है, सभी हो सकते हैं। तो अपने नेक्स्ट चैप्टर में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे हम इसको रिफाइन कर सकते हैं और कैसे हम उनको अप उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching.